नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है मेरे YouTube channel VN Fauji vlogs में। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा वीडियो लाया हूँ जिसको देखने के बाद आप बहुत खुश हो जाएंगे और मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि जिसको देखने के बाद सारे युवाएं खुशी से झूम उठेंगे। तो आज मैं बात करने वाला हूँ इंडियन आर्मी के बारे में। तो अगर आपने अभी तक मेरा सब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बटन भी दाब दें ताकि टाइम टाइम पर आपको मेरा नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप अच्छे से तैयारी कर सकें। और इसके साथ साथ लाइक और शेयर भी कर दें। अगर किसी प्रकार की समस्या होती है तो कमेंट बॉक्स में भी आप मुझे इसके बारे में पूछ सकते हैं। तो आज मैं बात करने वाला हूँ इंडियन आर्मी के बारे में। तो आज मैं बात करने वाला हूँ MES। MES का फुल फॉर्म होता है मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस, मतलब सैन्य अभियंता सेवाएं। तो मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस में आर्मी में इसको नहीं लिया जा सकता है क्योंकि ये आर्मी के रिलेटेड ही जॉब है, लेकिन इसको आर्मी से कोई लेना देना नहीं है। इसका काम है मिलिट्री में जितने भी मेंटेनेंस का कार्य किया जाता है ये MES के द्वारा किया जाता है। चाहे वो रोड बनाना हो, चाहे बिल्डिंग बनाना हो, चाहे इलेक्ट्रीशियन का काम हो, आर्मी के अंडर में जितने भी कार्य होते हैं वो सब MES के द्वारा ही किया जाता है। ये भी एक सरकारी नौकरी ही है और इसके भी सुविधाएं बहुत सारी हैं। तो आज मैं आपको MES के बारे में अच्छे से बताऊंगा। तो MES के द्वारा इंडियन आर्मी में 10वीं एवं 12वीं पास युवाओं के लिए 4591 पदों पर बम्पर भर्ती निकाली है। मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज MES ने विभिन्न पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया है। इस भर्ती के लिए अभ्यर्थी ऑनलाइन मोड में आवेदन जारी कर सकता है। MES भर्ती ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले अभ्यर्थी नोटिफिकेशन को भली भांति पढ़ लें। मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन जल्द शुरू किए जाएंगे और जिस समय इसको ऑनलाइन एप्लीकेशन आ जाएगा और इसका शुरुआत डेट आ जाए तो मैं उसका एक अलग वीडियो बनाऊंगा। इंडियन आर्मी MES भर्ती 2022 नोटिफिकेशन ऑनलाइन फॉर्म के महत्वपूर्ण तिथि, आयु सीमा, आवेदन शुल्क, शैक्षणिक योग्यता, चयन प्रक्रिया आदि की पूरी जानकारी आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसका टोटल वैकेंसी है 4591 और टोटल क्वालिफिकेशन है 10 या 12 पास। वेबसाइट है इसका mes.gov.in। Online application बहुत जल्दी आने वाली है। अब मैं बात करता हूँ इसकी एज की। एज इसका है न्यूनतम 18 वर्ष, मैक्सिमम 30 वर्ष किया गया है। नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चलेगा कि इसमें OBC, SC, ST को क्या छूट है। अब मैं बात करता हूँ इसके एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। जनरल OBC के लिए 100 रुपये, SC ST female के लिए किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं है, वो फ्री में आप एप्लीकेशन ऑनलाइन कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन पोस्ट के अनुसार मैं आज बताने वाला हूँ। SK SK मतलब स्टोर कीपर में 12 पास और स्टेनो ग्रेड 2 में 12 pass plus skill test dictation 10 minute में 80 वर्ड पर मिनट लिखना है और इंग्लिश में 50 मिनट में इंग्लिश और 65 मिनट में हिंदी में लिखना है डिक्टेशन। तो ये जो एग्ज़ाम होगा ये कंप्यूटर पे होगा। UDC upper division clerk में ग्रेजुएशन किसी भी संकाय में, LDC lower division clerk में 12 पास तथा इंग्लिश टाइपिंग 35 वर्ड पर मिनट और 30 मिनट पर मिनट हिंदी टाइपिंग होना चाहिए। प्यून के लिए 10th पास, सफाई वाला के लिए 10th पास, चौ मतलब ये एक कुकिंग टाइप का होता है, इसके लिए 10th plus diploma in cooking plus catering from any institute होना चाहिए। Caneman 10th plus industrial institute pass certificate, meter reader 12 pass, mate SSK, तो इसके लिए 10th plus ITI होना चाहिए। तो चलिए अब मैं आपको रैंक बाय पोस्ट बताता हूँ, किस रैंक में कितनी वैकेंसी है, कितनी पोस्ट हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जूनियर इंजीनियर में, जिसमें सीट है 97, डी मैन में 54, सुपरवाइजर में 1 सीट, स्टोर कीपर में 18 सीट, UDC मतलब अपर डिवीजन क्लर्क में 68 सीट, LDC में 212, स्टेनो ग्रेड 2 में 19, CMD मतलब सिविल मोटर ड्राइवर में 145 सीट, MTS multitasking staff में 275 सीट, चौ में 1 सीट, मीटर रीडर में 15 सीट, केनमैन में 1 सीट, मेट में 3563। मेट मतलब उसमें बहुत सारे पोस्ट आ जाते हैं, कारपेंटर, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन, मशीनरी, ये सब मेट में ही होता है। तो अब मैं बात करता हूँ selection procedure के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसीजर सबसे पहला वो रिटन टेस्ट दिया जाएगा जो OMR based पे होगा। टाइम इसके लिए 2 घंटे हैं। टोटल मार्क 100 अंक का होगा। टोटल क्वेश्चन 125 नंबर के होंगे। नेगेटिव मार्क्स 0.25, यानी कि आप 4 क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपको 1 नंबर काट लिया जाएगा। तो इसका एग्जाम पैटर्न इस टाइप का है। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में 25 question 25 mark, general awareness एवं जनरल इंग्लिश में 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के होंगे और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड में 25 क्वेश्चन 25 मार्क हैं। स्पेशलाइज्ड टॉपिक 50 नंबर के होंगे जिसमें 50 मार्क्स भी दिया जाएगा। तो स्पेशलाइज्ड टॉपिक में आप क्या समझते हैं, उसमें ये होता है कि या तो आपको किसी प्रकार के कार्य दिया जाएगा या फिर आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, आप तैयारी करके जाएं। दोनों में से कोई भी काम आपको दे सकता है, चाहे आप किसी टॉपिक पे काम कर लिए या फिर आपको एग्जाम भी दिया जाएगा।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो हमें लगता है आप अच्छी तरह समझ गए होंगे MES का काम क्या होता है आर्मी के अंडर में। तो मुझे जो जितना समझ में था, मेरे साथ कई दोस्त भी हैं आर्मी में, तो वही लोग के थ्रू मैं पूछता भी हूँ और आप लोग के पास साझा भी करता हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर कमेंट भी कीजिए। अगर किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं, मैं आपको बताता रहूँगा जो जानकारी होगा। तो आप तैयारी से घबराएं ना, तैयारी करते रहें और निश्चिंत ही है आपको एक दिन सफलता ज़रूर मिलेगी। तो मैं दुआ करूँगा आप लोग जल्द से जल्द फौज में भर्ती हो जाएं और देश का नाम रोशन करें। जय हिंद, जय भारत।